नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है हमारे आपके YouTube channel today Monday news update में। तो आज की वीडियो काफ़ी खास होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम neemach mandi में की सभी फसलों के भाव आपको डिटेल में बताएंगे। वीडियो थोड़ा लंबी हो सकती है तो लंबाई से बिल्कुल ना घबराएं और वीडियो में आपको हर फसल से जुड़ी सारी रिपोर्ट मिल जाएगी, जैसे गेहूँ के भाव में सुधार आया है, सोयाबीन, मूंगफली, चना भाव में ज़बरदस्त तेजी, ये सारी बातें आज वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं लहसुन के भाव की। तो लहसुन आज सुपर एक्स्ट्रा माल neemach mandi में नौ हज़ार से दस हज़ार रुपये के भाव में बिका। फूलगोला माल साढ़े आठ से नौ हज़ार रुपये, बड़ा लड्डू माल साढ़े सात से आठ हज़ार रुपये, छोटा लड्डू माल सात हज़ार से साढ़े सात हज़ार रुपये के भाव में देखने को मिले हैं। मीडियम माल की बात करें तो लहसुन का माल आज पैंतालीस सौ से पचपन सौ रहा है मीडियम माल का। कहें तो आज neemach mandi में आठ हज़ार से अधिक बोरी आज लहसुन की रही। बाजार तीन सौ रुपये से चार सौ रुपये या नरम रहा। तो आज लहसुन का भाव में नरमी देखने को मिली है। तो अब बात करते हैं प्याज की। तो प्याज के भाव की बात करें तो आज बढ़िया पाल माल प्याज का पैंतीस सौ से चार हज़ार रुपये, मीडियम माल तीन हज़ार से पैंतीस सौ रुपये बिका। और गोल्टा माल की बात करें तो पच्चीस सौ से तीन हज़ार रुपये, गोल्टी माल दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये के भाव देखने को मिले। हल्का माल पंद्रह हज़ार पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये। और आवकों की बात करें तो आज neemach mandi में प्याज के तीन तीन हज़ार कट्टे की आवक रही और बाजार आज प्याज का समान था। तो चलिए अब बात करते हैं अगली फसल की। अब बात करते हैं सोयाबीन की। तो सोयाबीन आज ऊपर में बिजवारा पैंतालीस सौ रुपये तक बिका है। बढ़िया माल चार हज़ार से चार हज़ार पचास रुपये, एवरेज माल अड़तीस सौ पचास से उनतीस सौ पचास, हल्का माल सैंतीस सौ पचास से अड़तीस सौ पचास रुपये के भाव में बिका है। बिल्कुल हल्का माल बत्तीस सौ से सैंतीस सौ रुपये। और आवकों की बात करें तो neemach mandi में आज सोयाबीन के चार हज़ार से अधिक बोरी आवकों की रही और बाजार आज सोयाबीन का पचास रुपये से पचहत्तर रुपये तेज रहा। तो सोयाबीन में आज तेजी देखने को मिली। तो चलिए अब बात करते हैं अगली फसल की। अब बात करते हैं देसी चना की। तो देसी चना ऊपर में पचपन सौ रुपये तक बिका। बढ़िया माल बावन सौ पचास से तिरपन सौ पचास रुपये बिका। एवरेज माल इक्यावन सौ से बावन सौ रुपये बिका। हल्का माल अड़तालीस सौ से पाँच हज़ार रुपये, बिल्कुल हल्का माल बयालीस सौ से अड़तालीस सौ रुपये के भाव यहाँ पे चने के देखने को मिले हैं। अब आवकों की बात करें तो साढ़े तीन सौ से अधिक बोरियाँ आज neemach mandi में चना की आवक रही और बाजार सौ रुपये तेज रहा। तो आज चना में भी तेजी देखने को मिली है। तो चलिए अब बात करते हैं अगली फसल की। अब बात करते हैं मेथी की। तो मेथी आज बढ़िया माल बासठ सौ पचास रुपये से तिरसठ सौ पचास रुपये रहा। एवरेज माल इक्यावन इकसठ सौ रुपये से बासठ सौ रुपये रहा। हल्का माल छः हज़ार से इकसठ सौ रुपये के भाव में बिका है। और बिल्कुल हल्के माल की बात करें तो बिल्कुल हल्का माल पचपन सौ रुपये से छः हज़ार के भाव में यहाँ पे देखने को मिले हैं। आवकों की बात करें तो आज मेथी का neemach mandi में दो हज़ार से अधिक बोरी की आवक रही और बाजार आज मेथी का समान रहा। चलिए अब बात करते हैं अगली फसल की। अब बात करते हैं पोस्ता दाना की। तो पोस्ता दाना स्टनोपाल एक लाख बारह हज़ार से लेके एक लाख चौदह हज़ार रुपये का भाव रहा। एवरेज माल की बात करें तो एक लाख पाँच हज़ार रुपये से एक लाख आठ हज़ार रुपये तक यहाँ भाव देखने को मिला। चलनसर माल एक लाख रुपये से एक लाख पाँच हज़ार रुपये यहाँ चलनसर माल का भाव रहा। हल्का माल चौरानवे हज़ार से अट्ठानवे हज़ार के भाव में यह बिका है। तो पोस्ता दाना के बाजार की बात करें तो आज पोस्ता दाना का बाजार neemach mandi में समान रहा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं अगली फसल की।
तो चलिए अब बात करते हैं डॉलर चना यानी काबुली चना की। तो काबुली चना का आज बढ़िया माल पैंसठ सौ रुपये से सड़सठ सौ रुपये देखने को मिला। एवरेज माल की बात करें तो बासठ सौ रुपये से पैंसठ सौ रुपये, हल्का माल छः हज़ार से बासठ सौ रुपये के भाव में यहाँ पे बिका है। बिल्कुल हल्का माल पाँच हज़ार से छः हज़ार रुपये के भाव में बिका। और आवकों की बात करें तो आज काबुली चना का आवक दो सौ बोरियों से अधिक की आवक रही। और बाज़ार की बात करें तो आज काबुली चना का बाज़ार neemach mandi में समान रहा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगली फसल की। तो चलिए अब बात करते हैं कलौजी के भाव की। कलौजी का भाव आज ऊपर में इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास तक बिका है। बढ़िया माल इक्कीस हज़ार चार सौ से इक्कीस हज़ार आठ सौ रुपये बिका। एवरेज माल बीस हज़ार आठ सौ से इक्कीस हज़ार चार सौ रुपये रहा। हल्का माल की बात करें तो बीस हज़ार दो सौ से बीस हज़ार आठ सौ रुपये रहा। बिल्कुल हल्का माल सत्रह हज़ार से बीस हज़ार के भाव में बिका है। आवकों की बात करते हैं तो आवकों की आज कलौंजी के आवक neemach mandi में ढाई सौ से अधिक बोरी आज कलौंजी की रही। और बाज़ार की बात करें तो बाज़ार लगभग समान रहा। तो चलिए अब बात करते हैं अगली फसल की। चलिए अब बात करते हैं धनिया की। तो neemach mandi में आज धनिया की बात करें तो सुपर माल आज चौंसठ सौ रुपये से सड़सठ सौ रुपये बिका। बादामी माल सत्तावन सौ से उनसठ सौ रुपये बिका। एवरेज बादामी माल पचपन सौ से सत्तावन सौ रुपये के भाव में बिका है। एवरेज माल की बात करें तो धनिया का एवरेज माल इक्यावन सौ से पचपन सौ रुपये बिका। हल्का माल चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपये के भाव में यहाँ पे देखने को मिले। आवकों की बात करें तो neemach mandi में आज धनिया के बारह बारह सौ से अधिक बोरी आज आवक की रही और बाजार आज सौ रुपये से डेढ़ सौ रुपये नरम रहा। तो मतलब धनिया के बाजार में आज थोड़ी नरमी देखने को मिली। तो चलिए अब बात करते हैं अगली फसल की। अब बात करते हैं मसूर की। तो आज neemach mandi में मसूर का बढ़िया माल पर छप्पन सौ रुपये से सत्तावन सौ रुपये रहा। एवरेज माल की बात करें तो एवरेज माल पचपन सौ रुपये से छप्पन सौ रुपये यहाँ एवरेज माल का भाव देखने को मिला। हल्का माल चौवन सौ रुपये से पचपन सौ रुपये के भाव में देखने को मिले हैं। तो आप बाज़ार की बात करें तो आज neemach mandi में मसूर का बाज़ार समान रहा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगली फसल। अब बात करते हैं उड़द की। तो उड़द आज ऊपर में तेरह तिरासी सौ रुपये तक बिकी है। बढ़िया माल अठहत्तर सौ से आठ हज़ार रुपये के भाव में बिका है। एवरेज माल पचहत्तर सौ से अट्ठावन अठहत्तर सौ रुपये में और हल्का माल चौंसठ सौ से बहत्तर सौ रुपये के भाव में यहाँ देखने को मिले हैं। बिल्कुल हल्का माल अड़तीस सौ रुपये से बासठ सौ रुपये के भाव में बिका। और आपको की बात करें तो आज पाँच सौ बोरियों से अधिक की आवक आज neemach mandi में उड़द की देखने को मिली है। बाजार की बात करें तो आज बाजार उड़द का सौ रुपये तेज़ रहा। तो चलिए आप देख लेते हैं अगली फसल। अब बात कर लेते हैं मूंगफली की। तो मूंगफली में आज बढ़िया माल अड़तीस सौ रुपये से चवालीस सौ रुपये के भाव में बिका है। एवरेज माल पैंतीस सौ से अड़तीस सौ रुपये और हल्का माल बत्तीस सौ से पैंतीस सौ रुपये के भाव में यहाँ पे मूंगफली का देखने को मिला है। और बिल्कुल हल्के माल की बात करें तो neemach mandi में आज मूंगफली का बिल्कुल हल्का माल अड़तीस अट्ठाईस सौ रुपये से बत्तीस सौ रुपये के भाव में बिका है। आज मूंगफली के आवकों की बात करें तो neemach mandi में आज मूंगफली के आवक आठ हज़ार से अधिक की बोरी की आवक रही है और मूंगफली का आज बाजार समान रहा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगली फसल।
अब बात करें तिल्ली की, तो तिल्ली का भाव आज ऊपर में नौ हज़ार तक बिक रहा है। और बढ़िया माल की बात करें तो बयासी सौ से पचासी सौ तक यहाँ पे बढ़िया माल यहाँ तिल्ली का बिका है। एवरेज माल की बात करें तो पचहत्तर सौ से आठ हज़ार रुपये के भाव में तिल्ली का एवरेज माल बिका है। और हल्का माल अड़सठ सौ रुपये से पचहत्तर सौ रुपये के भाव यहाँ पे हल्के माल के देखने को मिले हैं। बाज़ार की बात करें तो आज तिल्ली का बाज़ार दो सौ रुपये तेज़ रहा। तो किसान भाइयों, ये था तिल्ली का भाव। तो अब देख लेते हैं अगली फसल का भाव क्या था आज neemach mandi में। अश्वगंधा के भाव की बात करें तो बढ़िया माल आज अश्वगंधा का अड़तीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार रुपये के भाव में बिका है। एवरेज माल अट्ठाईस हज़ार से अड़तीस हज़ार के भाव में बिका और हल्का माल आज अश्वगंधा का neemach mandi में सोलह हज़ार से अट्ठाईस हज़ार रुपये के भाव यहाँ अश्वगंधा के हल्के माल के देखने को मिले। और बाज़ार की बात करें तो अश्वगंधा का बाज़ार आज neemach mandi में समान रहा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगली फसल का क्या भाव रहा neemach mandi में। अब बात करते हैं neemach mandi में जौ भाव की। तो जौ के भाव की बात करें तो ऊपर में आज जौ तेरह सौ ग्यारह रुपये बिकी और बढ़िया माल जौ का आज बारह सौ पचास से तेरह सौ रुपये रहा और एवरेज माल आज जौ का बारह सौ रुपये से बारह सौ पचास रुपये के यहाँ भाव में देखने को मिले हैं। हल्के माल की बात करें तो जौ आज ग्यारह सौ रुपये से बारह सौ रुपये यहाँ हल्का माल आज जौ का देखने को मिला। तो ये था जौ का भाव। तो किसान भाई अब देख लेते हैं अगली फसल का भाव क्या रहा आज neemach mandi में। अब बात करते हैं मक्का मक्का की। मक्का का आज ऊपर में बढ़िया माल ते तेरह सौ पच्चीस रुपये बिका और बढ़िया माल बारह सौ पचास से बारह सौ पचहत्तर रुपये यहाँ मक्का का भाव देखने को मिला। एवरेज माल की बात करें तो एवरेज माल आज मक्का का बारह सौ से बारह सौ पचास रुपये रहा। हल्का माल नौ सौ पचास से ग्यारह सौ पचास रुपये रहा। और बाज़ार की बात करें तो आज मक्का का बाज़ार neemach mandi में तीस रुपये से चालीस रुपये तेज़ रहा। तो ये थे भाई किसान भाई और मक्का के भाव। अब देखते हैं अगली फसल का क्या भाव रहा। चलिए अब बात कर लेते हैं गेहूं की फसल की। आज भाव क्या देखने को मिला neemach mandi में। सुपर क्वालिटी गेहूं के भाव की बात करें तो इक्कीस सौ रुपये से बाईस सौ रुपये देखने को मिला। बढ़िया माल आज दो हज़ार से दो हज़ार पचास रुपये के भाव में बिका। एवरेज माल सत्रह सौ पचास से अठारह सौ पचास के भाव में यहाँ गेहूँ का देखने को मिला है। हल्का माल की बात करें तो सोलह सौ पचास से सत्रह सौ पचास रुपये रहा और मिल क्वालिटी का माल यहाँ पे पंद्रह सौ पचास से पंद्रह सौ अस्सी रुपये के भाव में यहाँ पे देखने को मिले हैं। आवकों की बात करें तो पाँच हज़ार से अधिक की बोरी की आज आवक neemach mandi में गेहूं की रही और बाजार आज गेहूं का तीस रुपये नरम रहा, मतलब तीस रुपये की यहाँ पे गिरावट देखने को मिली। तो किसान भाइयों, ये थी neemach mandi की आज कुछ फसलों के सारे भाव रिपोर्ट। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो थोड़ा लंबी हो गई थी लेकिन बहुत मेहनत से बनाई थी। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपकी एक लाइक हमारी हिम्मत बढ़ाती है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को ज़रूर से ज़रूर दबा दें ताकि मंडी से जुड़ी कोई भी जानकारी आप तक समय से पहुंच सके। धन्यवाद।